Assalamu alaikum viewers and welcome to my channel Study Law with Bushra. So today we will discuss the last article of this chapter, that is Article 69. Courts not inquire into proceeding of Majlis-e-Shoora. हम पहले Parliament के पूरे चैप्टर को डिस्कस कर चुके हैं जो कि स्टार्ट होता था आर्टिकल 50 से आर्टिकल 69। तो आज हम डिस्कस करते हैं इस चैप्टर के लास्ट आर्टिकल, आर्टिकल 69। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe and don't forget to press the bell icon for latest updates. Article 69 की क्लॉज 1 कहती है that validity of any proceedings in Parliament shall not be called in question on the ground of any irregularity of procedure। कि Parliament की जितनी भी प्रोसीडिंग्स हैं उनकी वैलिडिटी को इस बिना पर किसी भी कोर्ट ऑफ law में चैलेंज नहीं किया जाएगा। किस ग्राउंड पर? आगे अब उन्होंने ग्राउंड बता दिया है कि इर्रेगुलरिटी ऑफ प्रोसीजर, कि उसके प्रोसीजर्स में कोई इर्रेगुलरिटी है, कोई प्रोसीजर जो है वो ठीक तरीके से नहीं बनाया गया। क्लॉज 2 क्या कहती है? That no office or member of Majlis-e-Shoora, के कोई भी ऑफिसर या Majlis-e-Shoora का कोई भी मेंबर जिसको Constitution ने एम्पावर किया है, उसको पावर्स दी हुई हैं, किससे रिलेटेड पावर्स? कि वो Parliament के ऑर्डर को मेंटेन कर सके और Parliament की जो बिजनेस है, जो उसके अफेयर्स हैं, उनको रन करने के लिए कोई प्रोसीजर बनाए, तो इस बिना पर उस बंदे को किसी भी जुरिस्डिक्शन ऑफ कोर्ट में उसकी इन एक्सरसाइज ऑफ पावर्स को चैलेंज नहीं किया जाएगा। मतलब किसी भी मेंबर ने अगर Majlis-e-Shoora के रिलेटेड कोई भी अगर प्रोसीजर बनाया है उसके ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए, तो उसे किसी भी कोर्ट ऑफ law में चैलेंज नहीं किया जाएगा। लास्ट क्लॉज कहती है कि इस आर्टिकल में Majlis-e-Shoora का वही मतलब है जो हम आर्टिकल 66 में पढ़ चुके हैं, जिसमें हमने कहा था कि Parliament का मतलब है सिटिंग, कमेटी या either house, that is National Assembly और Senate. So that's all about chapter 2.